हालो फ्रेंट वेलकम बैक टू मैं चैलेंग कैसे हैं आप सब उमीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छे हूं तो फ्रेंट आज है तिन फ्राइडे और 4 सितंबर है और आज मैं ब्लॉग तोड़ा सा लेट इस्टार्ट कर रही हूं साम से इस्टार खुरगे फिर सुबह उपना होता है तो अगर नीन पूरा ना होना तो अच्छा नहीं ड़कता है कुछ भी करो आप उस अच्छा हיא लगेगा आप के अगर नीन प्रॉपर अच्छ asta ही करो अच्छी नहीं लगेगा और अभी बज़ना है साड़े पाच और रियान जी एक काम बढ़ा दिया मेरा आज और लुब्सान भी ख़ड़िया है वो है मेरा शीशा तोड़ दिया है देखिए ये शीशा तोड़ दिया इसमें मैं बाल बना रही ती अपना और कंगी रखने गई शीशा रखके और इसमे बहीं से खड़े हो के बोल लिए उसे, बैटू मत पकड़ना, मत पकड़ना, लेकिन इसने पकड़ लिया, और चोड लगी देखिए, इसका हाथ से कूल भी निकल गया, थोड़ा से खुल निकला है, ज्यादा नहीं लगा इसको, लेकिन कोई है न, बच्चों को कितना भी ध्य से रखो, लेकिन कुछ न, कुछ बच्चे करी लेते, बस तोड़ा सा खुमाओ, कुछ न, कुछ खरकत कर लेंगे, तो आज इसने सेसा भी तोड़ देखिए, चोड भी लगा लिए अपने आपको, और अभी साम के टाइम है, तो भूप भी लगके ये तो कुछ बनाओंगी रियान क्या खाऊ गया, समोसा, इसे समोसा, फुरूटी, ये सब बहुत पसंदे, जितना जंक फुरूडे वो बहुत पसंद करता है, चौमीं भी बहुत पसंद करता है, मुमोस भी बहुत पसंद करता है, अराम से खाता है, और कुछ खिचडी, जैसे खिचडी हो गया, दल करता है जनकूर और यह अब देखिए मेरी कान का यह जूंखा लेकर खेल का जब भी में मेकप करने बैठती हूं ज्यादा तो मेकप करते नहीं हो बस लिविस्ति के इंदी सिंबल लगाती हूं तभी बहुत कुछ ना कुछ लेही केता है वहां से और वो लगा के देखेगा उ कि अच्चा क्या तरहुत को भी अपेला हो जाता है दिंबर आपिल इसादी रहता है और? तो पूप से कुछ भी जालता है विससे खेलेगी कोई करता है जिसने साओ रहे हैं उसी में मतलब खुछ रहना चाहिए क्या तरेवित अकीला है यहां नहीं पता हुआ यहां ज़्यादा बच्चे नहीं है और ढरीर मेरे साधी खनता है जो भी कौर्ला हो आई कुछ भी है मेरे साथ ही करता है भी दिसथ को एक बालता है ङ तो इसके हो और फ्रेंस मैं अभी जाओंगी थोड़ा सा मार्केट, मुझे कुछ समाल लेके आना है, और फिर मैं आपसे मिलती हूँ, तो आपी चलिए मेरी साथ मार्केट फ्रेंस, तो मार्क्स का है, मार्क्स पेल लेती हो पहले, यह रहा हूँ मार्क्स, तो मार्क्स पेलती हूँ, दिय प्रेट लेकी आई हूं चुछ बनाने वाले हैं और बटल लेकिया यहूं और मेरा ट्राइबोर टिक्र है आपको यह जब लेके आयों और यहान बहुत चीद कर रहा था वो मोमोस खायेगा तो मोमोस लेके आयों के लिए तो प्रैंस मोमोस खाते हैं और आपसे फिर मिलते हैं कि यहाँ पे देखे मैंने मोमोस कहने के बाद यहां आगी हम प्याज वर ट्रमाटर को काटने क्योंकि मैं बनाओंगी सेंबीच तो मैंने पतले-पतले करके आशक प्याजंग्र को में काट लीना है और यहां प्रैट के लेका आई हूं और यहां इक अकäreय की सलाइस ले लिया में चकण लाएना है और के लिए जरा काट लेना है। तब काट्स ऐसे आमें किछफ में आगे लरा अगर आपके पास चेटनी औरस फीला आंगर के अनक है कि लिए तो मुर्मिम नंक हम प्याज प्याज के स्लाइस रखतेंगे टमाटर के स्लाइस रखतेंगे और फिर से प्रेट रखतेंगे फिर इसके उपर हम यूनिस लगा लेंगी आप चाहें तो इस पे टिक्की बना कर भी लगा सकते आप चाहें तो इस पे जो चीज होता है ना वो चीज भी लगा सकते उससे सेट् बाटर केचिप लगा लोगी तो बहुत ही आसान है अगर आपको सामके टाइम हल्का फुर्क भूख लगे ना तो ऐसे सेंविच अब पना सकते हैं फिर फ्राइफेंड में बटर टाल देंगे बटर को चारो तरफ लगा लेंगे ना अन्टोने देंगे फिर सेंविच को में से एक सायब हमारी सेंट सैंट रोनबूर होने में सेंट सेंट के कहने हैं चाहिए और भी बेटर टालगीुई तो देखिए हमारी शैंविश well हमारे सेंट अंचे द भी लिए वाढ आद के सांध रinku काव्य वरर लगता है तो आप ऐसे सेंविच बना कर खा सकते तुरन और ये सारी चीजे हमारे घर पर हमेशा अविलवर होता है तो देखिए दूनों साइट हमारी सेंविच सिख रहे हैं और इसे हम निकाल लिया है प्लीट पे और साइट में ने चाय चड़ा दिया है चाय भी बन जाएगा तो चा आप आपको चाय दिख रहा होगा वाजब साम के टाइम आ गये ते ऑफिस से इसलिए मैंने चाय भी बना लिया ता साथ अब यहां पे मैंने फिर से फ्राइब बिठा दिया इसमें डाल देंगे सर्सो का तेल अब मैं बना रही हूं टिनर तो यह सबची में पर्सो का दिख बना रही हूं जो मैं रेस्पी नहीं दिखा पाई थी वीडियो का पी लंबा हो गया था तो वीडियो आज में दिखा रही हूं तो फ्राइब प्रैन में थोड़ा समय ने हंदी डाल देया है फिर जो यह आलू है एक आलू को मैंने चोटे-चोटे पीसिस में काट लिया है अब आलू को हम गोंडल प्रॉन कलर होने तक फ्राइ कर लेंगे आलू देखिए हमारे अच्छे से फ्राइ होगे आलू का कलर लाल हो गया अब आलू को हम निकाल लेंगे थाले में तो मैं बना रही है यहां पर आलू मटर तो बहुत ही आसान है आलू मटर की सबची बनाना आप इस रेसिपे को जरूर देखना इसके किये विना आपको बहुत पसंद आने वला है अब उसी तेल में में डाल दूंगी जीरा जीरा हलका सा चटक जाए फिर इसमें हम डाल देंगे पारिक कटा हुआ लसन और पारिक कटा हुआ अद्रक और हलका सा हमें इसको फ्राइ कर श्री में डाल देंगे अग्स प्रच अजाए हुआ इसको साओा ले है वियर में इसको प्राइब कर लिए कि आटे खहा कर दूंगी तब तक तक दूं इसको प्रों में रखनाका साओ ठाश नह जाए देखिए प्याज का कलर हलका सा चेंज हुआ है अब मैं इसमें डाल देंगी बारीक कटा हुआ एक टोमाटर और तीन-चार हरी मिर्ज बारीक कटा हुआ इसको भी हम थोड़ा सा फ्राइ कर लेंगे फिर इसमें हम डालेंगे मसाले तो नॉर्मली जो सब्ची में मसाले ये उसकरते हैं वही मसाले हम डालेंगे हल्दी पाउडर आदा चमच फिर इसमें डाल देंगे आदा चमच जीरा पाउडर आदा चमच लानमेच पाउडर आदा चमच धनिया पाउडर आदा चमच कस्मेरी लानमेच पाउडर अब इसमे हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी पानी डालने से क्या होगा जो हमारे मसाले हैं वो जलेंगे नहीं और अच्छे से मसाले को फ्राइब करेंगे जब तक कि हमारे मसालों में से तील ना चोड़ते तब तक हम लगाता चलाते हुए फ्राइब करेंगे फिर इसमें हम डाल सवाद अनुसन नमक और अच्छे से मिला लेंगे पानी के साथ मसाले को और लगाता इसको हमें चलाते हुए फ्राइ कर लेना है तो देखिए हमारे मसाले बहुत ही अच्छे से फ्राइ हो गया है इसमें से तेल चोड़ दिया है और टमाटर प्याज अच्छे से सौप्ट हो अब इसमें हम डाल देगे मंतर, और फ्राइ अलो और मंतर को दो मिनुट तक हमें फ्राइ करना है जससे कि हमारे जो णुद आलो और मंतर है अच्छी से मसाले के साथ फ्राई हो जाए तbas light Grad के निए जासे तक दो मिनुट तक जो आशाता जाएंगे उस हिसाफ साफ से पानी डाले गा और अब 10 मिनेट के लिए धक्कन को बंद कर देंगे 10 मिनेट के बाद हम धक्कन को अटालेंगे तो हम अब जेक कर लेंगे कि हमारे जो आलो है वो अच्छे से कले हैं की नहीं तो देखिए friends आलो हमारे अच्छे से कल गए हैं तो आलो थोड़ा सा जाता इह गला दिजिए का इससे जो आपके क्रेवी हे न ही हैाठा की अच्छी से गाड़ी क्ड़ी कड़ी हो जाएगी और खाने में भी अच्छी लगी हैंकता N. जाले जो गरम मसाला 100 में आदा चमचा मचू पाउडर रिचा तसी में सबस्क्राइब से मिदा बार बहुतुए था कि deber कि देंगे 1 दॉज ए अचा चिंह सब्ए ऐन कि व्लिदीग के ही ऑग्साला भेश अर्जाय और चस्षा इसक्राव स्कूल ले कर देंगे और इसी हम एक पाउल में निकालेंगे तो फ्रेंज आज की ब्लोक अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगिए तो लाइक और शेर जरूर करना आप अगर मेरी चैलेंट पर नहीं हों तो प्लीज मेरी चैलेंट को सब्सक्राइब करना वीडियो देखने के नेक्स्ट वीडियो में तब ते के लिए पाई पाई